श्रीको कुल के रस्या कीज़ श्रीको साइन जी परम दयाल कीज़ श्री अमने महाराणी कीज़ श्रीको कुल के रस्या कीज़ नमो नमस्ते स्त्वरुषवाय सात्वताम विदूरकाश्यायमुकुयोगिनाम निरस्त्यसाम्यातिशये नराधसाः श्वधामनी ब्रह्मनी रंच्यते नमहा यस्यानुकंपावशतसुदुलवं मानोश्यमब्दं परमस्यपुन्सः सरवार्ददं दीनदयालुमेकं गोपाल दालं शरणं प्रपध्ये अत्रविराजमान परमपुज्या पित्रचरण एवाब चिडायश्मान स्वियान बाबाब आज बहुत आनन का विशय है कि हम उच्सों निमेत सत्संग करने के लिए गत्रित हुबें श्रिमत वलभाचारे जी ने सुबो दिनी अंतरगत पुष्टि मार किये परम दो फल बताये हैं पहला नंत महुच्छव का आनन और दूसरा रास में प्रवेश और जब हम शाजय जी महाप्रभू की आग्या का पालन करें उनकी वारी पे शद्धा विश्वास के साथ उनकी आग्या का पालन करें तब हमें अविश्य यह दो फल प्राक्त होंगे इसलिए सर्वोत्तम स्तोत्र में भी कहा है कि कृष्णा धरामृत आस्वाद सिद्धिरत्र नसंश्रे कि श्री वल्लब की कृपा से कृष्णा धरा अर्थात कृष्णा का जो अधरामृत है उसका आनन्द जीव को प्राप्त होगा इसमें कोई संदेह नहीं है प्रिया जनों हमारे धर्म शास्त्र में आनन्द के तीन श्री बताई गई पहला विषयानन्द दूसरा ब्रह्मानन और तीसरा भजनानन विषयानन का आर्थ होता है विषयों में से जो आनन्द प्राप्त होगा अर्था विषयों के जो आधीन होगा और जब विशय चले जाते हैं, विशय नष्ट हो जाते हैं, तब वह आनंद भी चला जाता है, तो वह शनिक होता है, इसलिए हमारे सुभाषतकार कहते हैं अस्तिरम जीवितम लोके अस्तिरम धनयोवने अस्तिरम पुत्रदाराश्च धर्मय को ही निश्चला कि अस्तिरम जीवितम लोक अर्दाथ यह लोक में यह जीवन अस्तिरम अस्तिरम धनयोवने धन योवन अर्दाथ युवावस्थ यह भी अस्थिर अस्थिरम पुत्रदाराश्च दाराश्च का अर्थ होता है पत्नी पुत्र पत्नी यह भी अस्थिर है तो विचार कीजिये वश्णवो जो वस्तू जो व्यक्ति अस्थिर हो तो उसमें से मिलता हुआ आनंद के अस्थिर हो सकता है नहीं हो सकता यह है विशयाननद इससे उपर ब्रह्माननद आता है ब्रह्माननद कार्थ होता है ब्रह्मा में लए हो जाना और ब्रह्माननद में चार प्रकार की मुट्टी बताई गई और कोई जी ज्यानमार्ग कर्ममार्ग पे चले शायत से करोरों में वह एक होगा कि उसे यह चार मुट्टियां यह ब्रह्माननद की प्राप्थी और इससे उपर है भजनानद जो पूर्णाननद और यह भजनाननद कैसे प्राप्थ होगा कि कृष्टन की सेवा से इसलिए हमारे आचाय चरण चतुश्लोकी में आज्या करते हैं कि सरवदास और भावेन भजनियों ब्रजाधीप अर्थाद सरवदास और भावेन ब्रजाधीप का भजन उनकी सेवा यही पुष्टी माल किया धर्वाधीप तो जब जीव प्रभू की सेवा प्रभू के भजन करेगा तभी उसे यह भजनाननद की प्राप्थी होगी और यह भजनानन्द में पूर्णानन्द इसलिए श्याचाहचरन कृष्णाश्रे में आज्या करते हैं कि प्राप्था सकला देवा गणीतानन्द कम प्रहद पूर्णानन्दो हदिस्तस्मात कृष्णाईवा गतिरममा कि यह सब जो प्राकृत है वा गणीतानन्द है उसके आनन्द की गणना हो सकती है परन्तु यह जो पूर्णानन्द है वा अगणीतानन्द है कि उसके आनन्द की गणना नहीं हो सकती तो वैश्टा वो भजनानन पूर्णानन और इसलिए ब्रज में जब ठाकुर्जी का प्रागट्टे हुआ तब पूरे ब्रजमंडल में आनन्द व्यापक हो क्यों जैसे कोई लौकिक बालका जन्म होता है तब वहाँ आनन्द उसके परिवारता के सिमित होता है परन्तु जब प्रभू का प्रागट्टे रज में हुआ तब नंद बाबा यशोदा के साथ पूरे ब्रजमंडल में आनन्द व्यापक हो गया तो जिससे यहाँ पता चलता है कि यहाँ प्रभू आप पूर्णानन्द है और यहाँ पूर्णानन्द की प्राग्ति कृष्ण सेवा से होती है तो हम भी नेत्य कृष्ण की सेवा करें ठागुर जी की सेवा का अभ्यास करें जिससे हमें भी यहाँ पूर्णानन्द की यहाँ भजनानन्द की प्राग्ति हो यही मंगल भावना के साथ मैं अपनी वार्णी को विराम देता हूँ और जन्माष्ट में उत्सव की आपको खुब खुब बढ़ाए बोलो शिवल्लबा धीश की जै श्रिगुसाईजी परम दयाल की जै श्रियम्दे महराण की जै श्रिगोवर धन्नात की जै श्याम सुन्दर श्यम्दे महराण की जै श्यगोपाल लाल प्यार की जै श्यगोखुल के रसिया की जै श्यनाउनित लाल प्यार की जै सिबाल कृष्ण लाल प्यारे कीजे शिगिरी राज धरन कीजे श्री मदाचार्य चरण कमले भ्यो नमह श्री वाग्पत ये नमह सच्चिदानन्दरूपाय विष्वोत्पत्यादिहे तवे तापत्रय विनाशाय श्री क्रश्नाय वयं नमह नमो भगवते तस्मै क्रश्नायाद भुत कर्मने रूप नाम विभेदेन जगत क्रीडति योयत अज्ञानति मिरांधस्य ज्ञानाजनशलाकया चक्षुरन्मीलितम्येन तस्मै श्री गुर्वे नमह प्रभुर्नन्दकुमारोमे स्वामिनी व्रुषभानजा कृतार्थोहं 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 नशन्शय श्रीमत कथासंश्रवनों पयोगि श्रोत्रम्ददव यह करुनारसाथि कथा मृता स्वादन मूडचिता गोपाल लालं शरणं प्रपध्ये गोपाल लालं शरणं प्रपध्ये गोपाल लालं शरणं प्रपध्ये गोपाल लालं शरणं प्रपध्ये अखंड भुमंडलाचारे जगद गुरु महाप्रभुश्य वलभाचारे जी आप श्रीना अलोकिक अप्राकृत सरुपनू इरदेमा धिहान धरी आपशिना युगल चण्ना आर्विंदमा कोटान पूटी डंड़त्रनाम उपस्तित आत्मिय जनो सरुप्रथम तो आजना श्रीठाकृर्जीना जे प्रागटी नी जे छठी पूजन एनी आप बधाने खुब खुब बधाई एवं जन्माष्ट मी नन्महोच्षव खुब विशिष्ट आ उत्सव छे अने आ उत्सव आ सेवा प्रणाली का वरश्भर्मा जे उत्सव पन विशेष आवेचे राधाष्ट मी आदी तो एमा पण इम लखवा मा आवेचे का जन्माष्ट मी वत ठाकुर्जी को शिंगार धराने जन्माष्ट मी वत प्रकार राखनो यले आखा वरश्मा पण आ जे जन्माष्टी मी जे उत्सव छे जे ठाकुर्जी नो सेवा कर्म प्रणाली का आदी छे एनू अनुसंधान कर्वा मा आवेचे भगवद प्रादुर्भाव जे शिराम चंद्रजी नो प्रागट्टिर नर्सी भगवान के वामन भगवान इने वामन द्वा दशी राम नौमी नर्सी चतु दशी आदी तरीके आपड़े इने उडखता होई है परन्तु साक्षात आनंद कंद पुष्टी पुरुषोत्तम नुझे प्रागट्ट्टे चे एने कृष्णाष्ट मी नथी केता एने जन्माष्ट मी कहिए है बाके शिराम चंद्रजी नुझे प्रागट्टे राम नौमी तरीके आपड़े उडखिए वामन जी चे के नर्शित जी चे वामन द्वादशी परन्तु आ क्रश्णाष्ट मी नहीं जन्माष्ट मी कारण के आएक बहु और साधारण आएक घटना चे आजन्मा भगवान नुझे जन्म थऊ यटले जे एकादश्व स्कंद माँ जियां शुकदेव जी यदुवन शियो नुझे भगवद इच्छा थी जे लए थयो मुक्तिनी प्रात्की थई ठाकुर जी जियां पोतानी लीला समेटी रहा चे ये प्रसंग माँ जयती जन्म निवासो देव की जन्म वादो शुकदेव जी कहे चे क्या एक बहु मूटी घटना चे के जे नुझे नुझे निवास स्थान आख्वा विश्व जगत चे ये प्रप्रमसी कृष्ण नुझे नुझे गर्ब चे देव की नुझे जठर हे ये नुझे निवास थान बनी गरी जे व्यापक चे सहस्तर शीर्षा, पुरुपह, सहस्तर आक्ष, सहस्तर पात जे वेदों मा जे प्रप्रमनों जे वंडन करवा मा आविव चे जिना सहस्त्र सीर्षा सहस्त्र शीर छे सहस्त्र भुजाओ छे सहस्त्र चरणारविंद छे सहस्त्र चरणारविंद सहस्त्र शीर नो मतलब व्यापक न अर्थमा छे हजार मूढा के हजार हाथ ए अर्थमा नहीं लेता ए परब्रह्म व्यापक छे आपनी व्यापक ता दर्शावा माटे आ वेदोना उदगार छे तो जे जगत जेनू निवासा स्थान छे एनू निवास स्थान शूथ है गयो देव कीनू गर्व क्या आ एक बहु विशिष्ट घटना छे कि प्रभू नो ये जन्म जे अजन्मा भगवान नो जन्म था वो परन्तु ए जन्म एक लीला मात्र रूप छे मनुष्य नो जे जन्म थाए छो तो एनी साथे मृत्यू सुनिश्चित छे परन्तु जारे भगवत प्रादुर्भाव थाए ए जन्म अलग रिते इनू निरूपन करवा मा आवे छे ठाकुर्जी नो प्राकट जन्माष्ट मी जन्माष्ट मी ना एक दिवस पूर्व आपड़ा पुष्टि प्रम्परामा ठाकुर्जी नी छठी पूजन करवा मा आवे छे छठी ए एक मायानू शुरूप छे अन्य जग्याए पन त्यां छठी पूजन थतू होई छे वितरमार्ग माँ त्यां ए छठी ने एक दिवी ना रूप मा पूजवा मा आवे छे आपने त्यां एक मायाना रूप मा एन्नू पूजन करवा मा आवे छे रज सुरूप छे जो पुष्टि पार्ग मा त्रण पूजा जो आमा आवे छे एक तो गोवर्धन पूजा एक छठी पूजा और एक भट्टी पूजा सत्व रज अनितम आत्रण त्रिगुणातित जे गुण धर्म छे एक धर्मने ध्यानमा राकीने आत्रण पूजा धाये छे सत्व रजनी प्रधानता गोवर्धन पूजा मा छे रज धर्मनी प्रधानता गुण धर्मनी प्रधानता अच्छठी पूजा मा छे अमना शेन ना जारे दर्शन ने खुल से जारे छटी पूजा करवा माँग एपन भगवादू सुखार्थ ठाकूर्जी ने सुख पहुँचे प्रभूने आनंद आए एकले आनंद राई जी यशोदा जी एमना कुल देवीनू स्मरण करीने एमने विन्ती करे छे अने एवा आपना घणा पदो साहित्यों मां मडे छे ठाकूर्जी चिरायुश्मान एमनो लाला चिरायुश्मान था एवा घणा साहित्या आपना त्यां पदों मां उपलब्द छे क्या छटी पूजाना कि ठायो भगवान ने इनना कृष्ण ने इनना पुत्र ने इननो आयूश बल आदीनी वृद्धी थाये समस्त सुखन येने प्राप्ती थाये तो भगवद सुखार्द ए छटी पूजा करवा मावे छे आपड़े त्या जेपन वैदिक कर्म आदीना जे प्रकार छे लोकिक कर्म आदीना जे प्रकार छे लोकिक वैदिक ये बदू भगवद प्रित्यर्थिन छे जारे पन कोई पन संकल्वादी करिये तो ये संकल्वमा ओम विष्णु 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 श्रीमद भगवतों माहा पुरुशस्यादी बोलीने जारे मंत्रन उचारण करवा मावे छे ने अंतमा भगवद प्रित्यर्थम के मारिया जेवपन प्रवृत्ती छे वृत्ती छे ये हुँ एना माटे करू छू के ठाकुर जी मां मारी प्रिती बढ़े सर्व वस्तू समर पनम जे शी आचार जी आग्या करे छे तो भगवद सुखार जिम नंद्राइजी पन तिर्थ यात्रा करवा माटे गया एक दा देव यात्रा याम जे अम्डी कावन मां यात्रा करवा माटे गया व्रत करे ओ अन ए बदो व्रत आदी करवानों पन हेतू के इमना पुत्र ने सुखनी प्राप्ती धाए अवे ए हेतु थी पन बले अन्याश्रे करे वो सर्पनो दन श्व सर्पे इने आवी ने ग्रसी लिदू ए पीडा पन इमने सहन कर लिदी नंदराई जीए परन्तु बस मारा पुत्र ने सुखनी प्राप्ती धाए मुख्य वस्तु प्रिय जनो आजे छठी पूजन सत्व रजगुण प्रधान छे सत्व गुण धर्मनी प्रधानता गोर्धन पूजामा छे रजगुण धर्मनी प्रधानता आज छठी पूजामा छे अने तम गुणनी प्रधानता भट्टी पूजामा जे सामक्री सिद्ध धाये जम अन्कूटादी अमुक दीवसो पेला जे घरनी जे परमपरा अनुसार जिटली सामक्री नो नेग होए ए प्रकार्ण मा पेला अगनी देवतानी पूजा करवा मा आवे छे ए भट्टी पूजा एटले तम गुण प्रधानता इने कहवाए चे तो आम मुख्य त्रण पूजा आपने तेयां सिर्कार करवा मा आवी छे मा आजनो जे दिवस छे प्राचिन काल थी आपने तेयां एक दिवस पुर्व बाकी तो छठी आपने समझी शेके के छठा दिवसे था है जन्मना परन्तु अवतार कारमा लीलाना सारस्वत कल्प मा जे प्रसंग आवे छे कि ए छठा दिवसे पूजा आए पूजा मा प्रधार करे भगवाने पूजा ना उद्धार करे और ए समय नी आपा धापी मा जे छठी पूजवन नो जे प्रकार हतो ये तियां लुप्त थे गए ये विस्वर्ती थे गई करण के बाल घाती नी आटलू मोटू राक्ष सीनू सुरू एटला एटला बाढकों ने मारी ने पूजवन आवी ए छठा दिवसे पूजवन ना सनमुख थाई ये दिवसे छठी पूजवन रही गई वह एटले पूजवन ना निमित के मात्र थी शिमहाप्रभुजी है आश्टमीना एक दिवस पहला सब्तमी है ठाकुर्जी ने छठी पूजवन करी है वित्यार थी आपड़े त्यानी आप रणाली का परंपरा चाली आवी छे तो ये पर पूजवन आदी नो प्रकार ये बधू केवल भगवद सुखार था थी छे पुष्टी मार्गनी आज रीद थी छे कि जा भगवद सुखन विचार करवा मावे तद सुखे सुखित्वम नी जा भ्हावना होए ये ने जो पुष्टी भक्ती कहवाए छे तद सुखे सुखित्वम अने आ भावना अंतरकत सर्वस्व समर्पण नी भावना रहे ली छे तो आपड़ा पुष्टी मार्गनी विशेष्टा छे जनमाष्ट मी पलना नन्महोसो खूब विशेष क्रम आपड़े तिया बतावामा आव्यू छे हवेली मंदिरों मा तो विशेष्ट प्रकार थी कारण के आचारे परिवार साथे अन्यपन जेमना विश्णवोचे अंतरंग परिकर छे इसाथे सेवा मा जुडाई जाए छे एटले द्वी भुजा ने चत्रपुजु सरूपनी सहस्त्र भुजा थी जाए अन्यी सहस्त्र भुजा थी ठाकोर जी ने विशेष्ट प्रकार नो क्रम जनमाष्टी नन्महोसो वादी नो हवेली मंदिर मा आपड़े दर्शन करी शक्किये परन्तु ए नी साते ए पण ध्यानमा राखने जोए कि आपड़े आपड़ा घरमा आपड़ा ठाकोर जी ने पण विशिष्ट प्रकार नो कई न कई क्रम विशिष्ट प्रकार नी सामगरी विशिष्ट प्रकार नो जे भोग विशिष्ट प्रकार नो शिंगार कई आ आ आ आ जनमाश्ट मीना निमिते कई ना कई ठाकुर्जी माटे नूतन शिंगार, नूतन साहित ती आपना ठाकुर्जी माटे लईने आविए जिम आपड़ा बाड़क नो घरमा जनम दिवस होए तो ये जनम दिवस निमिते एने कई ना कई भेट बड़ी लोग मोटा हो आपता होई छे तो ये वी ते आपड़ा माथे विरास्ता आपड़ा ठाकुर्जी नो आपड़ा इष्ट नो जे प्रागटे नो जे दिवस छे तो आपड़ा घरमा आपड़ा ठाकुर्जी ने पन ए निमिते कई न कई शिंगार थाकुर्जी ने समर्पित अवश्य करवू जो जोई है भोग नो पन विशिष्ट प्रकार यें तो महा भोग आवे छे रात्रे अश्ट मीना दिव से गणी वकट विश्टों ना क्रम्मा नित्य क्रम्मा ए रात्री ना महा भोग नो प्रकार के रात्री नो जे पंचामर्द नो जे प्रकार छे ए हो तो न थी पची कई के ने विशिष्ट आग्या आए ना गुरु घरती मली हो तो ये वस्तू अलग छे बाकी प्रायह जे एक परंपराजे चाले छे मा जे सवार नो जे मकाले सवारे पंचामर्द थशे ठाकोर जी ने आप बधाने ख्याल हो शे सवारे ठाकोर जी ने पंचामर्द थाय रात्रे जनमना पंचामर्द प्रभूने थाई छे अने ये पंचामिर्द मापन सवारे जे पंचामिर्द थया जनमना ठाकोर्जी ने धोती उपणा धारण करीने काणके रात्रीना समयमा तमत बुतम बालकम भुजेक्षणम चतर भुजम शंग गदा आयुदा आयुदम श्रीवत्स लक्षमम गल शोविकोस्तुबम पीतामबरम सांद्र दयो उपसो भगम त्या ठाकोर्जी ने जारे प्रागट्टे थयू कारागरमा त्यारे आप पितामबर वस्त्र उपणा किरिट कुंडल कंकन आधी धारन करीने आप प्रगट थया हता यसे पं आप जारे ठाकोर्जी ने सवारे जिए पंचामरत थाये चे मा धोती उपणा कंकन आधी हलका शिंगार धराविने ठाकोर्जी ने पंचामरत नो करम होई ठे अने वेश्णों जे ठाकुर्जी ने पंचामरत आम घरमा करावता नथी होता वेश्णों न त्यां जे करम होई छे ये ठाकुर्जी ने चोकी स्थनान नी चोकी उपर पधरावी ने अक्षत तीलक ठाकुर्जी ने धरावी ने दूद थी प्रभु ने ठाकुर्जी ने स्थनान करावे जलती स्थनान करावे आ एक प्रकार नो क्रम हुए चे ये अक्षद पाचा वड़ा करे लिए जे ठाको जिंदर आगे न पची स्नान करागे आ एक सर्व साधार न एक प्रणाले का दर एक विश्णों ना घरमा जनमाष्ट मी नादिव से हुए चे ये समर पन अवश्य करवो जोईए अने साथे साथे आपणा गुरु घरमा आपणा मंदिर आपणा हवेली मात्या जहिने पन जे आपणा ती सेवा बने ए अवश्य ए सेवा पन अवश्य पहुची विजोईज़ तो ठाकोर जिनो परब्रमसी कृष्ण नो जे प्रादुर भ भाव महाप्रभु शिवलभाचारी जी एवं वेद व्यास जी आप आग्या करे जे कि कृष्ण स्थू भगवान स्वयम शिवाप्रभु जी पन समझावे जे कि परब्रम्महतु कृष्णो ही सचिदानन्दतं ब्रहद। सारस्वत कल्प मां जे कृष्ण नो प्रागट्ट थय। ये कोई अवतार नहीं पर अवतारी स्वयम शिवाप्रभु जी आप प्रागट्ट थय। काराह ग्रमा जे भगवान नो प्रागट्ट थय। चतर व्यू साथे आप प्रभु प्रगट्टे आछे। कारण के घणा बधा कारे भगवान ने करवाना छे। ठाकोर जीनू ज्यारे आप आधरा पर अवतरीत थता होए तो एनू किवल एकज प्रयोज नती होत। जे मां अपने घरती बारे निकड़े चालो मंदिर मां दर्शने करता आविए। सामे मड़े चे तो साथ भाजी लेता जहि Commission ओलने कपड़ा आप पना जह तो इसाते साते आ पता जहिने ओलने मडवानुए थई जासे पांच काम गरे निकड़ा तो पांच काम करी ने धरे इम विचारिय ने के पजी वारा गड़े निकड़ोनु येटले ए ठाकोर्जी पन जारे आ धरापण अवत्रित धाये छे क्यारे एनू एकज प्रयोजन न थी होतु अनेक संयोग अनेक प्रयोजन साथे ठाकोर्जी नू प्रादुर भाव थाये छे अने भगवत प्रादुर भाव नू रहस्य जान्मू शुकाम ठाक खास करीने आजना समय माः जो बे काल छे जारे साक्षात सरुपे ठाकोर्जी प्रादुर भाव आपनो थेओ ए समय ने अवतार काल कहवाये छे अने जारे साक्षात रुपती प्रभू नथी बिराजी रहा आपने साक्षात रुपती इमने इमना दर्शन आपने जारे नथी करता तो ए समय काल ने अनवतार काल कहवाएचे तो अवतार काल करता पण हमनानों जे समय चे अनवतार काल अने ए अनावतार कालना जे आपणे बधा आधोनिक जे भक्तों जी ए भमणाना जे भक्त छे इने आधोनिक भक्त कहवाई छे तो ए आधोनिक भक्तों ने भगवत प्रादुर भाववनू रहस्य आपना प्रागट धवानु कारण शूँ छे ए जानवू अती आवश्यक छे ए समझवू अती आवश्यक छे अवतार काल मा ए समझनी आवश्यक ता न थी कारण के ए समय मा भगवान पोताना सुरूप बल थी भगवान पोताना प्रमय बल थी ए समझनों जे हिस्सो छे ए पोते निभावे छे जे मैंती बसमा बेसी गया तो तम्हें बसमा बेसी ने सीट मा सुई जाओ तो ए चिंता नथी कारण के जे ड्राइवर छे इ इ गाड़ी चलावे छे पची तम्हारे आगड़ के पाचड़ के बदा मिरर जोवानी कोई आवशक्ता न थी पड़न तो जारे तम्हें पोताना साधनती जता हो तो तमारे जे साइड मिरर छे के जे सेंटर नो छे के पचिक्या राइट छे के लेफ छे इबदू समझवानी आवशक्ता आपनने रहे छे ये विर्टेज अवतार काला नहां अवतार कालमा बन्ने कालमा जे भक्तिनी जे यात्रा छे ए एने ए जे छे परन्तु फरक एटलो छे के अवतार कालमा भग्वान पोताना प्रमई बल थी ए पुर्शार्त सिद्ध करे छे जीवने पोताना प्रम लक्षत के पहुचावे छे जे मापड़ा पुष्टी जीवनू लक्ष शू छे जे म पुरोमा लाला ने वाद करी नन्मोसवन आनंद रासमा प्रवेश आपड़ू परम लक्ष छे अने आ लक्षनी प्राप्ती माटे प्रपंचनी विस्मृती भगवद आ सकती जी निरोध अवस्ता जे शी महाप्रभुजी बतावे छे बहुँ जरूरी छे जारसुदी प्रपंचनी विस्मृती नहीं थाए जारसुदी आपड़ी आसकती ठाकुर्जी माटे सुद्रण नहीं थवने एक आसकती थवी अने एक आसकती माँ सुद्रण ता आवी बनने अलग विशे छे के वी पर परिस्तिती आवी जाए के वो पन काल कठिन थाई जाए तो पन आपनी जे भक्ती छे इस सुद्रण ता रहेवी जोईए अपनो दोश विचार सखेरी उनसों कच्छू ना कहिए ये जो करे सोही सब आची ले अपने सिर सहिए कृपा एक लालन ही की चहिए अपनो दोश विचार सखेरी आज जीवन मा घणिवाद साधारां जीव अमें कईनू कई बिगारता नथी ठाकोरजी अमारा माथे बिराजे छे अमें एनी सेवा करिए छिए ठाकोरजी मा विश्वास छे आटलो आटलो नामस्परण करिए छे आवा बधा जीवन मा विपत्तियों के मावे छे गणी वार ठाकुर्जी उपर जीव दोशारों पन करतो होए छे धर्म मा एनी सुद्रणता नथी होती व्यक्ति पोताना कर्मने पून रूपती नथी जानतो आपड़े बधा आज जन्मना तो जे कर्म छे इतो छे जीवन मा सुख दुख आदीनो अनुभो व्यक्ति कर्तोज होई छे जारे पुष्टी जीवें विचारे छे अपनो दोश आ माराज की प्रारवदना दोश हसे के जेना लिए आज जीवन मा आज विपत्तियों के आपत्ति आवी रही छे परन्तो जारे जारे जीवन मा विपत्ति के दुख आवे प्रियजनों त्यारे एक सुख विचार वो जोई है के मैं मारा एक पापने भोग भी लिदू अन्य जारे जीवन मा सुख नो समय आवे त्यारे मन मा एक दुख नो विचार करवो जोई है के मारू एक पुण्य खतम थे गयू जीवन मा सुख आवे छे पुण्य थी जारे सुख आवे तो एक दुख नो विचार करवो अन्य दुख आवे तो सुख नो विचार करवो के मारा एक पाप नश्ट थे गया में आ दुख भूगवियू पचि येमा शारेरिक दुख होए आधि देविक, आध्यात्मिक, आधि बहुतिक तरण प्रकारना दुखनी केटेगरी बतावामा आवी छे तो दुख हावे तो एक सुखनों विचारा ने सुख हावे तो एक दुखनों विचारा तो पुष्टी चे जीव छे एक पोतानों आत्म दर्शन करे छे पोताना स्वयमना दोशने जुए छे तो शे आचारी चरन आग्या करे छे भक्ती केवी होई जोई ये सुद्रडः सर्वतो धिक स्नेह भक्ती ही भक्तीनी सुद्रडता आवश्चक छे अवतार कालमा सुद्रड करावानों काम भगवानना हात्मा छे परन्तु अनवतार कालमा आपणी भक्ती सुद्रड रहे एनी जवापदारी आपणा हात्मा छे कारण के ड्राइविंग सीटू पर आपणे बिठा छी आपणे सामे चाली ने ठाकुर्जी साथे भक्ती नो सम्मंद स्थापित करे ओछे ब्रह्म सम्मंद लेवा माटे आपणे सामे चाली ने करे ठाकुर्जी ना अगर निवेदन करियो के हे कृष्ण हुँ आपनो दास चुँ तो जारे आपणे आत्मनीवे दिन करिये ची तो इन निभावानी जवाबदारी पर आपणी बने चे अवतार कालमा भगवान पोताना प्रमेबल थी प्रपंचनी विस्मरण करावे चे जे माखन चोरी प्रभुये करी मटकी फोडी दान, मान, रास, गोवरधन, लीला, आदी आजे पन बकासूर, अगासूर, आदी जे बदा असूरों नो प्रभुये सोंवार आदी चे करे हो ये प्रभु पोते प्रयत्म करे चे परन्तु आजना समेमा प्रिये जनो आपने बधाये सावधानी राखवी परम आवश्यक छे इटला माटे शी हर्याय महाप्रभुजी शी हर्याय वांग मुक्तावली अंतर्गत श्रीमत प्रभो प्रादुर भाव प्रकार निरुपणम अंतर्गत आप शी आगिया करे चे के अवतार दशा भाव आस्वरूपे पिनसंभव अनुराग समुत्पत्ते पुर्वमित्येश निष्चय अवतार दशा भावा स्वरूपे स्वरूपी नसंभव अनुराग समुत्पत्ते पुर्वमित्येश निष्चय अत्र श्रवण मात्रई कराग एवा वशिष्यते अता एवोक्तम आचार्याई शास्त्र द्वारेईव मूच कह अंगी गृते शास्त्र रतव कारणत्तम ही गम्यते आपशी आज्या करे छे के आजना समयमा एस आउधानी राखवा माटे अवतार कालमा जे भगवाने पोताना प्रमेबल थी प्रेम भक्तों ना अंदर जाकृत करेऊ परन्तु आजना समयमा एस सहज प्रेम आपड़ी अंदर जाकृत थाए एना माटे आपड़ने सास्त्र ज्यान आवश्यक छे इटले शी महा प्रभुजी शु आज्या करेचे के महात्म ज्यान पुरुवस्तु सुद्रडः तमारी भक्ती सुद्रड कई रिते बंशे भक्ती बधामा होए परन्तु भक्ती नी आवशक्ताचे सुद्रड तानी ताले जे शनिवार नोजे भाईयों नोजे ससंग हतो अनेमा शी गुकलेश प्रभुना हासे वच्चनाम्रुत नोजी आरे सेवन करू तेरे अध्बुत वात लबबग छटो प्रसंगत ये छटा प्रसंग अंतरगत शी गुकुल नाजी है कि ए प्रेम मार्ग मा चालवा माटे 57 मा तमे जे पन वेश्णवावना गरे गुकुल नाजी ना वच्चनामर बिरास्ता अवशे नोजे नोजे संधान करिने जा कि एजे भक्ति मार्ग वपर ए प्रेम मार्ग ए पुष्टी मार्ग वपर चालवा माटे एक कोई सहज न थी जिम तलवार नी नोप उपर चालू जिम वनवन मा चालू वनवन मा चाली तो किटला कंकर पत्थर आवे जिम पहाड उपर चालू अलग अलग प्रकार शी को कुल नांची बतावे छे अने एना पाछडना रहस्य आप शी ये प्रगट करे आट शी आचारे चरणे इटले आग्या करी के ए भक्तीने सुद्रण करवा माटे महात्म ज्यान महात्म ज्यान पूर्वस्तु महात्म ज्यान नो अर्थ शू छे कि ठाकर जिन प्रादुर भावनू प्रागट्टे नू कारण शू आप शुकाम अवतार धारन करे छे आपनी लीला कई छे इतले स्वरूप भावना, लीला भावना अने भाव भावना आज शी हेराई महाप्रभुजी आपनने समझावे छे स्वरूप भावना जेनी तमें सिवा करो छो एकई लीलानू स्वरूप छे स्वरूप शू छे एनों ग्यान होगु आवश्यक छे लीला भावना ठाकुर्जी कई-कई लीलाओ करे छे गौचारण आदी वन विहार आदीमा ठाकुर्जी कई-कई लीलाओ करे छे जिम बाल कृष्णुलाल जीनों आपड़ा घरे सुरूप बिराजे छे के निकुन जनायक शे जी बावा बिराजे छे के शे नौनित प्रियाजी बिराजता होए के मदन मोहन जी स्वामनी जी होए एक कई लीलाओनू स्वरूप छे एक तो स्वरूप भावना भीजू छे लीला भावना अने भाव भावना जेपन तम्मे ठाकोर जी ने जे क्रिया करी रहा छो ये सेवा मा उर्प मा क्या रे परिवर्तित थाए कि जारे भाव भावना नो ग्यान होए ये सेवा रूपे क्या रे स्थापित थाए छे कि जारे तमारी भावना जोड़ा है ज़े ममना जन्माश्ट मी नन्मोसोत अपई पंजरी धराव मावे छे अलग-अलग सामगरी धराव मावे छे ठाकुर जी ने ज़े शिंगार धराव मावे छे ठाकुर जी ने अलग नाना प्रकार मी ज़े सामगरी धराव मावे छे तो ए पाचण नी भावना शू छे सामगरी नी भावना शू छे ए शिंगार नी भावना शू छे जारे ए भावना साथे तमें क्रिया करो छो तो ए सेवा थे अने करवा खातर शिंगार धरावी दीदा तो पची ए साधारन जडवत क्रिया कहवा है इस सेवान रूप में क्या रे परवर्ति दिखाए के जारे तमारी भावना जोड़ाए तो आस रूप भावना, लीला भावना, भाव भावना आनुग्यान महात्म ग्यान पूर्वस्तू एटले शिहराय महाप्रवुजी एईया अत्र श्रवन मात्रई कराग एवा वशिष्यते भावत मापमन कयोजिके श्रवन सर्वधर्मे ब्यो श्रवण भक्ती सर्वधर्मों मा स्रिष्ट छे एटले जेटलू बनीशके सास्त्रोंनू श्रवण करो वारता साहितनू श्रवण करो शोडश गरंतनू श्रवण करो वांचन करो एनू अनुसंधान करो एनाथी जे स्वरूप भावना द्रड थशे भाव भावना द्रड थशे लीला भावना द्रड थशे तो जो तमारी जे क्रिया चे ए सेवाना रूप मा परिवर्तित थशे और भावना निकल गई तो फिर वो केवल और केवल एक क्रिया रह जाती है जैसे लौकिक में हम क्रिया करते हैं तो वो क्रिया रही लेकिन आपके अंदर रही हुई भावना ही उस क्रिया को सेवा के रूप में परिवर्तित करता है इटले शी महा प्रवुजीनी जे बक्ती महात्म ज्यान खास करीने आजनों चे समय छे अनवतारकाल भगवद प्रादुर भावनु रहस्य जानवू ए परम आवश्यक छे प्रिया जनों ठाकुर्जीना अनेक प्रियोजनों चे भगवद गीतामा भगवान पोते आज्या करे छे के यदा यदा ही धर्मस्यक लान्मीर भवती भारत अब्युद्धानम धर्मस्यत दात्मानम स्रुजाम्यहम परित्राणाय साधूनाम विनाशायच दुश्कृताम धर्म संस्था पनार थाय संभवामी युगे युगे सुकारे छे धर्मसंस्था पनार थाय धर्मनी स्थापना करवा माटे परित्राणाय साधूनाम विनाशायच दुश्कृताम दुश्टोने दंड आपवा माटे साधू संतोने आनंद आपवा माटे धर्मसंस्था पनार थाय तदात् स्रुजा म्यहं धर्मनी स्थापना करवा माटे हुमारी आत्मा मुं सर्जन करूछू भगवद वाक्य चले युगो युगमा दरेक युगमा भगवद प्रयादुर भाव थाई छे जे मापड़ा शी महाप्रभुजी पन कल्युगमा क्रिश्ण स्थू भगवान जे स्वयम क्रिश्ण छे क्रिश्ण भगवान छे अने वस्तु तहक क्रिश्ण एव शी महाप्रभुजी पन एक क्रिश्ण नाजी सुरूप छे शी महा प्रभुजी ना रूपमा धर्म संस्थापनार थाया शी महा प्रभुजी ना रूपमा आप अउत्रीत थाया धर्मनी स्थापना करवा माते तो आप भगवद वचन छे भागवत प्रादुर भावना प्रिय जनो घणा बधा प्रयो जनो बतावामा आव्या छे हमना आजे थोड़ु विदंपन थे गए उचे समय नो भाव छे सुबोध नीजी अंतरगर शी आचारी चरण जे आग्या करे छे एनू थोड़ुक स्मरण करी ने विराम लईशु शी महाप्रभुजी सुबोध नीजी अंतरगर आग्या करे छे के भक्ता नाम दुख नाशाय क्रिष्णा वतरणम मतं भूमिर मारता तथा चान्याई भक्त्या वई त्रिविधा मताह जे अलग-अलग प्रयोजन छे भगवत प्रादुर भावना एमानों विशिष्ट प्रयोजन शे आचारी जी आग्या करे छे के त्रोन प्रकार ना जे भक्त छे इना दुखने दूर करवा माटे आपनू प्रागट्य छे एक तो भूमी भूमी ना दुखने दूर करवा माटे प्रभूनू प्रागट्य थे जारे हिरन आक्ष भूमीनू अरण करीने ले गयो और जे में एक स्त्रीनों कोई दुष्ट अपरण करीने ले जाए तो पच्छी ये स्त्रीनी शू आलत थाए इना मन्नी सूस्तिती वो विचार करो वरा रूप भगवान धारण करीने प्रित्वीनी रक्षा करी प्रित्वीजीने पूछिऊ के हवे तमने प्रभुए आपे मारी उपक क्रुपातो करी आपे अध्राम्रत प्रभुए प्रित्वीने मुखारविन पर धारण करीने वरा भगवाने प्रभुए पूतानों अध्राम्रत आपेऊ परन्तु प्रभुए आठली क्रुपा करी तोपन संतोष न थी कान कारण के कन्या वर येते रूपम आईका सिद्धान्त छे कन्या रूपने चाहे छे पृत्वी इस्त्री छे पृत्वी जी कहे छे के प्रभू आपे कृपातो करी आपे अध्रामिटनु दान तो आपियू परन्तु आपनु आ स्वरूप मने न गुन्यू सुरूप मधूर न थी आपे वरहा रूप छे अने कन्या वरयते रूपम रसिक जनोंने क्यारे संतोशनों थाए एक पची एक इच्छा एक पची एक भाव जागरत थाए ठाकुर जी इना पर प्रसन थेया अने हवे इने वर्दान आपियू के आवनार समय मा तारा मनुरत पूर्ण थशे अने पची शी राम चंद्रजी तरीके प्रभुआ पउत्रित थेया अने ये जे सीता जी प्रिथ्वी जी नो अन्शुरूप जेने सीता जी खड़नी कोश ने ये सीता कहवा है तो प्रिथ्वी जी नो एक आदी देवी को सुरूप सीता जी नी अंदर स्थापित थेयो पत्नी रूपे आपे स्विकार करेयो प्रिथ्वी ने जे वचन आपके तो ये मनुरत सिद्ध करेया राम अउतार समेटवानों समय आप ये पूछिऊ अब ठीक है अब आनंद है प्रभू सब ठीक है आपका स्वरूप भी सुन्दर है परन्तु आप अधा वनवास ने आखली बदी विपत्तियो आपनो वियोग किटला परश सुदी सहन करो पड़े हो प्रभू अजी संतोष नथी थयो अजी मनोरत पूर्ण नथी थयो अजी बाकी रहे गयो भूक लागी होई मन पसंद भोजन होई परन्तु पेट बरीन जमी न शक्की दो पजी येनों मतलब शुख प्रभू आविज कहीं स्थिती चे और कृपा करो प्रची प्रभू प्रसन दिन आशिर्वाद आपया के हवे कृष्णा उतार मा तारों मनोरत पूर्ण करी हवे प्रभू साक्षात आनंद कंद ब्रजमा प्रगट थया अने गौचारण, वन, लिला, रास, विहार, दान, मान, आखन, चोरी, रास, आधी, अनेग विविद लिलाओ करीने आपे प्रथ्वी जीना मनोरत पूर्ण करया एटले खास करीने जारशनी ब्रजभूमी मा आप आता आपश्री एपादुका जी धरावी न थी भूमी ने दूर करवा आटे भूमी ने आनंद आपवा माटे आज लीला अंतरगत आज कथामा एक बीजो एक प्रसंग आवे छे आचार्योए प्राचिन प्रिंत मा इनों इतियास मड़े छे कि जारे कृष्णा आउतार समेटी उत्यारे पूछिँ पृत्वीजी ने कि अब तो आनंद है हवे तो तारा मनोरत पूरा थेया तो ब्रत्वीजी के ना हजी पन बाकी रह गयू आपे तो केवल मारा चोडासी कोष्णा भाग जिटला मा आनंद आपयो और हुँ तो सरवांगे भूखी छे प्रभू प्रसंद है वर्दान आपयो कि हवे कल्यूग मा उशी वल्लब तरीके अवतरित थे अने तारा मनोरात पून करी जे वसुदेव की ये पूरण तपसो फल फली तशी बल्लब गिए जे गुपाल हुते आपण पदो माचे नूँ वन्णन करवामा आवे छे जे वसुदेव एडले शी महाप्रभुजी त्रण वकत प्रत्वी नी परिक्रमा करी पादुकाजी आप नता धरावता चालता चालता पन वचनामृत आपड़ा वेश्णोंने कहता जाए ज़ वचनामृत दुदान आपे चारनामृत नुदान आपे अन त्रोण वकत आपे प्रत्वी भारत नी परिक्रमा करी अन सर्वांग थी कोमल पद जयां कमल विलसे धन्य कहूंते देश ए एक कोमल पद द्वारा प्रत्वी ना मनुरत पूर्ण कर्या तो भगवत प्रादुर भावन एक मुख्य प्रयोजन चे प्रत्वी जीना दुखने दूर कर्या प्रत्वी जीना दुखने आपे दूर कर्या चे तो प्रत्वी भूमिर मारता भूमिना दुखने दूर जारे ब्रह्मा जी अने बदा देवता हो ठाकुर जी पासे गया स्तूती कर्वा माटे जे वर्णन आवे चे प्रत्वी जी गाईदो रूप धारन करिया अने प्रभूनी स्तुती करी विंती करी क्या प्रभूय मारी रक्षा करी परन्तु हवे आटला बदा असुर थाई गया अने ये असुरो ना भारती मूँ दुखी चू प्रत्वी दुखी सेना ती धाय चे असुरो ना भारती असुर को ने केवाए ये समय मा कंस के बदा उला बकासुर चानूर मुष्टिक ये अर्थमा खाली नहीं लेता असुर नो मतलब चे के जे पोता ने देह मानी ने शरीर मानी ने शरीर ना कोडने पूरा करवा मा जे पोता नो जीवन यापन करे चे ए बद्धा जीवो आसुरी जीवो चे हूँ एक शरीर केवल पोता ने देह मानी ने अन देह मानी ने जे जीवन नो निर्वहा मा खाव उपिवो ने सुई जाए बस एमा जे लागेला चे एवा व्यक्ति ओ थी पृत्वी दुखी चे तो ए पृत्वी ना दुखने दूर करवा माटे माताना दुखने दूर करवा माटे कारा ग्रमा आपनू प्रागठ्टे थ carbs अन्ह त्रीजू अन्य अन्य जे भक्तो चे ए भक्तों ना दुख नदूर करवा माटे शे ठाकुर्जी नू मुख्य रूपे आत्राण भक्तों न उद्धार करवा माटे एना मनोर्त पूर्ण करवा माटे आपनू प्रागट्टे थाई छे बाकी विना अशायच दुश्करताम के वन्ष बृद्धी करवी के मुख्य नू दान करवा एना माटे ठाकुर्जी चार व्यू साथे प्रगट्टे थाई चतर व्यू जे सुरूप छे प्रभु नू चार व्यू साथे जे आप पदारपन आपनू थाई जेम कोई एक राजा बीजा नगरमा के बीजा राज्यमा जारे जाए बीजा राश्ट्रमा तो ये पुतानी जाहो जलाली लश्कर साथे जाए एम प्रभु पन जारे आप रत्वी उपर अवतिर्त थाया तो पूरो इनू लश्कर ताम जाम प्रद्युन शंकरशन अनिरुदादी व्यूने समझू उपरमा अवश्यक छे आजे समय नी तुड़ी मरियादा छे विशे ये आउती काले जेवीते पन आपणने आउकाश हसे साड़ा पांच वागे अने तो इस साड़ा पांच वागे सांजना समय मा थुड़ोक आज विशे उपर आपने आत्म मन्थन करिशू ठाकुर जिनो जे प्रादुर भाव छे अने प्रभूनो जे प्रादुर भाव अवतार कालमा अने अनावतार कालमा कैरी ते प्रभूनो प्रादुर भाव थाए छे ए विशे उपर पन समझवानों आपने प्रयास करिशू तो आजना विशे ने बस अहिया सुपी राखिये अने आ आजना छटी उस्त्रवने खोग को बधाई नी साथ है शुभम भवतूर मारी वाणी न विरामा पूछुँँँँँँँद शिवल भाधेश कीज शिगिरी राज धरन कीज शिगोपाल लाल प्यारे कीज